नमस्कार, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि ये जो पोषण ट्रैकर ऐप है, इस पोषण ट्रैकर ऐप में पहली बार आंगनबाड़ी सहायिकाओं के लिए एक नए फीचर को जोड़ा गया है। जी हाँ, इससे पहले आप सभी को मालूम होगा कि पोषण ट्रैकर ऐप में सहायिकाओं के लिए कोई भी ऑप्शन नहीं जोड़ा गया था, लेकिन ये जो 11.7 का अपडेट आया है, जिसमें आंगनबाड़ी सेविका के द्वारा ये जो सहायिका आपके साथ काम करती है, तो उनका कुछ डिटेल्स इस पोषण ट्रैकर ऐप में भरना होगा। वो ऑप्शन कहाँ पे है और उसमें क्या-क्या ऑप्शन दिए गए हैं आंगनबाड़ी सहायिकाओं के लिए, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होने वाली है, वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देख लीजिएगा। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ आज की ये वीडियो आप सभी को पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। सबसे पहले आपको क्या करना है, ये जो पोषण ट्रैकर ऐप है 11.7 का अपडेट आपने कर लिया है, तो इसको सिंपली हम लोग ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि राइट साइड के कोने में जो थ्री डॉट का ऑप्शन दिया गया है, इस थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। आप जैसे ही इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि पहले यहाँ पे आंगनबाड़ी सेविकाओं के लिए जो प्रोफाइल अपडेट का ऑप्शन दिया गया था, जिसमें आंगनबाड़ी सेविका अपना प्रोफाइल अपडेट कर सकती है, उसके जस्ट नीचे ही यहाँ पे देख सकते हैं अपडेट ए डब्ल्यू एच प्रोफाइल, यानी जो आंगनबाड़ी सेविका के साथ जो सहायिका काम करती है उसका यहाँ पे प्रोफाइल अपडेट करने का ऑप्शन ऐड कर दिया गया है। यहाँ पे जो आंगनबाड़ी सहायिका का जो प्रोफाइल अपडेट है उसके बारे में हम आपको आगे बताएंगे। उससे पहले यहाँ पे हम आपको बता दें कि जो सहायिका का प्रोफाइल अपडेट है, जैसे कि पहले हम लोग जो, अ, इनका जो वर्क एक्सपीरियंस है वो 12 इयर्स तक ही डालते थे, लेकिन एक नए फीचर को जोड़ा गया है, जैसे कि अब 12 ईयर से जो भी आंगनबाड़ी सेविकाओं का ज़्यादा वर्क एक्सपीरियंस है वो भी अपना यहाँ पे प्रोफाइल अपडेट कर सकती हैं। तो चलिए हम पहले एक सेविका का प्रोफाइल अपडेट करते हैं, उसके बाद आपको सहायिका का प्रोफाइल अपडेट करने के बारे में जानकारी देंगे। जैसे ही आप प्रोफाइल अपडेट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो सेविका रहेगी उनका यहाँ पे नाम ऐड रहेगा पहले से ही। पहले आपको यहाँ पे आधार नंबर डालना है। आधार नंबर पे जिस प्रकार से डेट ऑफ बर्थ रहेगा उसको यहाँ पे डाल देना है। फिर यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ पे आपको ईमेल आईडी डालना है। ईमेल आईडी जैसे कि आपको जो, अ, आंगनबाड़ी कोड दिया रहता है उसके आगे बी आर करके जो यूनिक कोड है उसको यहाँ पे डाल देना है। और नहीं तो आपके जो प्ले स्टोर है जहाँ से आप लोग poshan tracker ऐप को अपडेट करती हैं वहाँ पे भी आपका जो ईमेल आईडी है वो वहाँ पे भी मिल जाएगा। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि जो प्ले स्टोर में ईमेल आईडी है वो आप कैसे देख पाएंगे।
तो देखिए, आपको यहाँ पे सिंपली प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पे जो आइकॉन दिख रहा है इस पर आपको टच कर देना है। टच करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि एक ईमेल आईडी यहाँ पे दिया गया है जो हमारे नाम से है। तो जो सेविका अपने ईमेल आईडी से यहाँ पे लॉगिन की हुई है प्ले स्टोर में, तो उनका यहाँ पे बी आर, उसके बाद जो यूनिक कोड होता है, उसके बाद जीमेल डॉट कॉम करके जो जीमेल आईडी है उसको ही वहाँ पे डालना है। तो इस प्रकार से आप लोग यहाँ से अपना जीमेल आईडी निकाल सकते हैं। तो चलिए अब हम यहाँ पे आपको पूरी डिटेल्स भर के दिखाते हैं कैसे इसको भरना है। तो हमने यहाँ पे आधार नंबर डाल दिया है, डेट ऑफ बर्थ डाल दिया है, फिर इसके बाद जेंडर सेलेक्ट कर लिए हैं और यहाँ पे देख सकते हैं जीमेल आईडी भी डाल दिया है। जीमेल आईडी हम आपको बता दिए हैं कैसे डालना है। उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर ऑलरेडी रहेगा। फिर यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे हमने वर्क एक्सपीरियंस जो है, यहाँ पे इनका वर्क एक्सपीरियंस जितना है वहाँ पे डाल दिया है। और उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन दिया जाएगा जो हाईएस्ट एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपकी कितनी है, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप कितनी पढ़ी लिखी है वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकती हैं। जैसे कि आठवीं के लिए यहाँ पे प्राइमरी सेलेक्ट कर सकती हैं और उसके बाद जो मैट्रिक और इंटर है वो यहाँ पे सेकेंडरी सेलेक्ट कर सकती हैं। फिर इसके बाद बैचलर डिग्री और जो भी आगे की पढ़ाई आपने की है वो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकती हैं। तो यहाँ पे हम सेकेंडरी सेलेक्ट करेंगे। सेकेंडरी सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपके सेंटर का नाम रहेगा और आंगनबाड़ी कोड रहेगा, वो ऑटोमेटिक ही पहले से ही फिल रहेगा। तो उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पे जो सबमिट का ऑप्शन दिया गया है, इस सबमिट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका जो रिकॉर्ड है वो सक्सेसफुली ऐड हो जाएगा। उसके बाद फिर से आपको थ्री डॉट पे जाना है और यहाँ पे प्रोफाइल अपडेट में जाना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आप, आपने जो कुछ भी भरा है वो आपका यहाँ पे दिखा रहा है। अगर आप इसमें कुछ चेंजिंग करना चाहें तो आप यहाँ से चेंजिंग कर सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं कि ये जो आंगनबाड़ी सहायिका है इनका प्रोफाइल अपडेट कैसे करना है। तो इसके लिए आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कि जैसे सेविका का प्रोफाइल अपडेट करते हैं उसी प्रकार से सहायिका का भी प्रोफाइल अपडेट कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, पहले यहाँ पे उस सहायिका का आधार नंबर डालना है। यहाँ पे नाम ऑटोमेटिक रहेगा। उसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, फिर यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट करेंगे, फिर उसके बाद यहाँ पे जो ईमेल आईडी है उसको डालेंगे। अगर इनका जो ईमेल आईडी है वो विभाग के पास मौजूद है तो वहाँ से लेके यहाँ पे डाल सकते हैं, नहीं तो फिर कहीं से इस इनका जो ईमेल आईडी है उसको बनवा के यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो सहायिका का मोबाइल नंबर है वो पहले से ही यहाँ पे ऐड रहेगा। उसके बाद यहाँ पे जो वर्क एक्सपीरियंस है सहायिका का वो कितने वर्षों का है वो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है।
फिर इसके बाद नीचे में आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं हाईएस्ट एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो जो इनका हाईएस्ट एजुकेशन है वो यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। जो क्वालिफिकेशन है, कितना पढ़ी लिखी है, वो यहाँ से सिलेक्ट करके फिर हम आगे बढ़ेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं कि सेंटर का नाम और आंगनवाड़ी कोड दिया रहेगा। जैसा हम लोग सेविका का प्रोफाइल अपडेट करते हैं ठीक उसी प्रकार से सहायिका का भी अपडेट करने का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पे मैं उनका करके नहीं दिखा रहा हूँ, सिर्फ आपको बता रहा हूँ कैसे करना है। तो आप लोग इस प्रकार से करेंगे तो सहायिका का भी प्रोफाइल अपडेट हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर ज़रूर करें। और इसके रिगार्डिंग आप लोगों का कोई भी कमेंट हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।